देश के पूर्व प्रधानमंत्री और भारात रतन अटल व्यारी वाजपाई की जोयनती है। वीजेपी ने राहूल गांदी को किसान के हित्मे किये गए कामों पर बहस की चनोती दी है। लोगों को टकर मार दी है। उसके बाद ये गाड़ी एक केंटर से जा टकराई है। गुर्दासपूर में एक युवक की हत्या कर दी गई है। सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुची है, जांच परताल की जारी है। सोनी बत के रहने वाले के शक्स को पुलिस ने गरफतार कर लिया, युवक पर आतंगी संगटस ने जुड़े होने का अश्चाक है, ये गरफतारी दिल्ली एरपोर्ट से हुई थे। और वहीं आगरा के थाना इत्मात दौला शेत्र में बुजर्ग महिला की हत्या कर दी गई, महिला का शब घर के अंदर मिला सूचना पाकर थारा पुलिस मौके पर पहुच गई है, चानवीन के बाद शाफ को पोस्माटेम के लिए भीजा। जैपुर में कस्टम विवाग ने जैपुर एरपोर्ट पर तीन यात्रियों को 36 लाक रुपे कीमत का सोना तसकरी करते हुए पकड़ा, फिलाल कस्टम विवाग आगे की कारवाई करना है। खुशिनगर में कुछ बदमाशों ने एक व्यक्ति की गला रेत कर हत्या कर दी, व्यक्ति का शवव एक खेत में मिला है, सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुची है, आगे की जांच पर तलकी जारी है। कोटद्वार में टाइल कारोबारी के घर में हुई डगैती से हलकंप मच गया, इस दोरान घर के सदस्यों को बंदग बनाकर घर में रखी नकदी और जेवरात ले गए हैं बदमाश है जिससे पूरे शेत्र में दिशत का माहौल है। में बनाशों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। लेकिन कोरोना का खत्रा भी भी बलगातार बना हुआ है। पिछले 24 गंटे में भारत में कोरोना के 23,068 नए मामले सामने हैं। उत्राखण में कोरोना के 436 नए मरीज मिले हैं। ग्यारा संक्रमितों की अब मौद भी हो गई है। इसके साती राज्यों में कुल मरीजों की संक्या 85,376 हो गई है। पाकड़ा 1458 पहुँच गया। उत्रप्रदेश में पिछले 24 गंटे की रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में कोरोना के 1170 नए मरीज मिले हैं। वहीं 1185 मरीज ठीक भी हो गई है। तारक मेता का उल्टा चश्मा शो ने 3000 एपिसोड पूरे कर लिये हैं और शो ने दर्शकों के बीच अच्छी टी आरपी भी लगातार बनी हुई है। टी आरपी की रेस में तारक मेता का उल्टा चश्मा सभी सास बहु ड्रामा से आगे है। रजनी कांत की अचानक तबियत खराब हो गई है। उनके ब्लट टेश्चर में लगातार उतार चड़ावाने के बाद उन्हें तुरंत अस्पताल में भरती करा दिया गया है जहां उनका इलाज जारी है। ब्रांड वैल्यू की एक कंपनी की माने तो ब्रांड वैल्यू के मामले में खिलाडी अक्षे कुमार और दबंग सल्मान खान जैसे सितारों को पीछे छोड़ प्रियंक का चोपड़ा आगे निकल गई है। अमेरिका के साथ संसदों ने अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो को पत्र लिखकर अपील किये कि वो इस मामले में आवाज उठाएं। फिलाल पाच मिनिट अपच्चिस खबरों में सिर्फ इतना ही लगातर हमारे साथ बने रहा। नास्कार।